तो कैसे हो आप सब? मैं शांति स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल SHANTI KI LIFESTYLE में। आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। आप सब चाहते हैं मेरे और आपकी हमारी फैमिली का हिस्सा बनना, और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जो वो रेड कलर से सब्सक्राइब लिखा है उसको प्रेस कर दीजिए। इसके कोई भी पैसे नहीं लगते हैं और आपको यहाँ पे बहुत ही जानकारी वाले वीडियो हर रोज़ मिलती है। तो आज की जो टॉपिक है वो है कि हमें समय से पहले जो हमें झुर्रियाँ होने लगती है, जो हमें एक्ने पोर्स की प्रॉब्लम हो जाती है, और बहुत सारे आप लोग देखते हैं कि रिंकल, पिंपल और झाइयों की प्रॉब्लम हो जाती है, तो इन प्रॉब्लम का सोल्यूशन है। जी हाँ, आपको दो चार रुपए खर्च करने हैं और इन प्रॉब्लम का सोल्यूशन आप अपने किचन की चीज़ों से पा सकते हैं। तो वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं, चलिए वो हम देख लेते हैं, फिर हम इसको कैसे अप्लाई करना है ये मैं आप सबको बताऊँ, क्योंकि आज ही मैंने इसको अप्लाई किया और मेरा फेस जो है वो एकदम ग्लोइंग सा है।
तो सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे दूध। जी हाँ, ये कच्चा दूध या फिर आप उबाल के ठंडा करके भी ले सकते हैं। कसूरी हल्दी यहाँ पे लेंगे क्योंकि किचन हल्दी जो होती है उसमें केमिकल होता ही होता है। या तो आप गांठ वाली हल्दी को कूट के घर में बना लें हल्दी। और इसमें इस तरीके से कॉटन पैड जो आते हैं उनको मैं डिप करके छोड़ दूँगी थोड़े टाइम के लिए, मैं ऐसे ही।
तो सबसे पहले इस तरीके से हम एक कॉटन लेंगे, कॉटन पैड लेंगे और अपने फेस पे अच्छे तरीके से उसको क्लीन करेंगे, बिकॉज मेरे फेस पे अभी मैंने कुछ भी अप्लाई नहीं किया हुआ है, कोई मेकअप नहीं है, कुछ भी नहीं, लेकिन फिर भी मैं फेस वॉश करके आई थी। लेकिन कभी-कभी होता है कि धूल वगैरह हमारे स्किन पे जम जाती है, तो इस तरीके से ऐसा नहीं है कुछ भी करने से पहले अपने फेस वॉश कर ले और फेस को अच्छी तरीके से क्लीन कर ले। तो देखिए यहाँ पे मुझे भी बहुत ज़्यादा यहाँ पे दाग धब्बे स्टार्ट हो गए हैं, यहाँ पे पिंपल निकलने स्टार्ट हो गए और यहाँ पे देखिए मैंने अच्छे तरीके से अपने फेस को क्लीन कर लिया है। अब हम इस तरीके से जो हमने कॉटन पैड डिप करके रखा है ना, ये देखिए, जिसमें है लैक्टो एसिड भरपूर मात्रा में दूध में पाया जाता है। और अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप कच्चा दूध अप्लाई करें, अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप दूध को थोड़ा सा गर्म करके ठंडा कर ले फिर अप्लाई करें। और इसको हमको पूरे फेस पे अप्लाई करना है कुछ इस तरीके से।
इसकी एक लेयर हमने अप्लाई कर ली, अब इसको हम पाँच मिनट तक सूखने दें। वाले क्लिनजर में डिप करेंगे और अच्छे तरीके से इसको अप्लाई करेंगे। इससे आपके सारे दाग, धब्बे, झाइयाँ, झुर्रियाँ जो समय से पहले आ जाती है, क्योंकि हमारा खान पान, हमारे स्ट्रेस लेवल इस तरीके का हो गया है। रिंकल की प्रॉब्लम, ओपन पोर्स की प्रॉब्लम, एक्ने की प्रॉब्लम, सारे प्रॉब्लम का ये सोल्यूशन है। इस तरीके से आप इसको रोज़ करिए, इसमें ऐसा कुछ नहीं है जिसके लिए आपको बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है। सुबह उठ के भी कर सकते हैं और जब भी आपको टाइम मिले इस तरीके से इसको अप्लाई करना है, उसको सूखने देना है। ऐसे आपको दो तीन बार करके अपने काम करते रहिए बीच बीच में। और इसके बाद हमें अपने फेस को वाटर से वॉश करना है, फिर मैं वॉश करके आती हूँ।
तो हम फेस पैक बना लेंगे जो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। आप इसको रोज़ डेली यूज़ कर सकते हैं। आप महिला हैं, आप पुरुष हैं, आप दोनों लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है बेसन। बेसन से अच्छा क्लिनजर कुछ नहीं होता है। इसके बाद मैंने लिया है हनी जो हमारे स्किन को मॉइस्चराइज रखेगा। और उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है टमाटर का ये जो है वो जूस और इन सभी को हम अच्छे तरीके से मिला लेंगे। यहाँ पे मैंने लिया है थोड़ा सा रोज़ वाटर और इन सभी को मिला के एक हम फेस पैक तैयार करेंगे जिससे कि हमारी स्किन हाइड्रेट रहेगी, जिससे कि हमारी स्किन में ग्लो जो है वो हमारा वापस आएगा।
तो अभी हम अपना पूरा फेस वॉश करके आ गए हैं और ये जो पैक हमने बनाया हुआ है, इससे हमारे स्किन से जितने भी एक्स्ट्रा ऑयल है, नेचुरल ऑयल नहीं, जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो रिमूव होगा। बेसन तो वरदान है, बेसन से बेहतर अच्छा कोई क्लिनजर है ही नहीं। इसको हम अप्लाई करेंगे अपने पूरे फेस पे। यहाँ पूरे फेस पे मैंने अप्लाई कर लिया और इसको हम कम से कम 10 मिनट तक सूखने देंगे।
तो यहाँ पे देखिए मैंने आ, फेस पे लगा के रखा और ये देखिए वाह मतलब जैसे मैंने इसको आ, ये जो आधा टमाटर का हमने रस जो है वो यूज़ किया और आधा टमाटर जो है उसको हम इस तरीके से सर्कुलर मोशन में स्क्रब करते हुए जिससे कि इसका पूरा जो रस है वो भी हमारे स्किन में अच्छे तरीके से ऑब्जॉर्ब हो जाएगा। और इस तरीके से हमारे जितने भी डर्ट है हमारे स्किन में जो डार्क स्पॉट हो जाते हैं उन सभी को ये रिमूव करके एक अच्छी से आपकी जैसे झाइयाँ हो जाती है ना उसमें ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। आप इसको कर याद से मतलब करिए और आप इसके जो भी रिज़ल्ट है वो मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर शेयर किया करिए। मेरे इंस्टाग्राम की आईडी है गाँव की शांति। तो इसको अच्छे तरीके से हम इस तरीके से पूरा मैंने यहाँ पे देखिए हटा लिया और उसके बाद मैंने यहाँ पे फेस वॉश कर लिया है। तो फेस वॉश करने के बाद मेरी जो स्किन है वो आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, बहुत ही अच्छे इसके रिज़ल्ट हैं। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिए। मैं अपने डेली, भले मैं वीडियो में दिखाऊं या ना दिखाऊं, रोज़ के रोज़ मैं इसको यूज़ कर रही हूँ आजकल, क्योंकि सर्दी आ गई हो और स्किन का ख्याल रखना ज़रूरी है। इसके बाद ना आप देखेंगे आपकी स्किन थोड़ी सी खिंची खिंची सी रहेगी और ऐसे ना बेसन के जो छोटे छोटे पार्टिकल है अगर वो बालों में आपको दिख जाए तो ऐसा नहीं है, आप इसको नहाने से पहले इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद कोई सा भी सीरम, एलोवेरा जेल जो भी आपकी स्किन को सूट करता हो, मैंने यहाँ पे सीरम ही अप्लाई कर लिया। आप चाहे तो एलोवेरा जेल से, क्योंकि हमने अपने स्किन को अच्छे तरीके से मॉइस्चर उसको प्रदान की है तो वो लॉक हमें करना बहुत ज़रूरी रहता है। और थोड़ा सा बेसन के बाद आपको कभी-कभी लगेगा कि क्योंकि सर्दियाँ स्टार्ट हो गई है तो स्किन खिंची खिंची लगेगी, तो आप जैसे भी सीरम या फिर एलोवेरा जेल यूज़ करते हैं तो आपको इस तरीके की प्रॉब्लम बिल्कुल भी फेस नहीं करनी पड़ेगी। I hope कि मेरी ये वीडियो अच्छी लगेगी, पसंद आएगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। हम मिलेंगे आप सबसे एक अगले वीडियो के साथ, तब तक रखिए आप सब।